नमस्कार दोस्तों आव सी के चैनल में आपका स्वागत है पिछले वीडियो में हमने बेबी फ्रॉग का चोली बना लिया था हमने टोटल बारह लाइन कम्प्लीट किया तो देखिए फ्रैंस हमने कॉर्णर बनाते हुए दस लाइन बुना और ग्यारवे लाइन में हमने आस्तिन को अलग कर दिया और यहाँ पे पांच चेन बनाया और बारहवे लाइन में प्रतेक चेन पर हमने एक एक डबल क्रोशिया बना लिया तो बारहवा लाइन हमारा कम्प्लीट हो गया है अब हम इन दोनों सीरों को slip stitch से जोड़ लेंगे यह हमने तीन chain बनाया है तो तीसरे chain में हम ऐसे hook डालेंगे और इसे slip stitch से जोड़ लेंगे तो देखिए हमारा चोली complete हो गया है अब हम फिर तीन chain बनाएंगे और एक और chain बना दिये चार्षेन बनाएंगे एक बल लेंगे और एक हम यहां पर हमने बना दिया अगले वाले को छोड़ेंगे और नेक्स्ट वाले पर हम सिंगल एक डबल कुरूशिया किया फिर एक बल लिया फिर इसी में एक और डबल कुरूशिया फिर एक चेन लेंगे एक बल लेंगे और फिर यहीं पे हमें दो और डबल कुरूशिया बनाना तो हमने देखिए एक चेन में चार डबल कुरूशिया बनाया दो डबल कुरूशिया बनाया फिर एक चेन बनाया फिर दो डबल कुरूशिया अब फिर हम एक चेन बनाएंगे एक बल लेंगे और देखिए हम नेक्स्ट वाले को skip करके अगले वाले पर हम एक डबल क्रुशिया करेंगे लेकिन देखिये हम ऐसे ना कर के देखिये ऊपर से ऐसे ले जाएंगे और इसे ऐसे खिस लेंगे फिर डबल क्रुशिया कर लेंगे फिर एक chain बनाएंगे, फिर एक बल लेंगे, एक chain को हम skip करेंगे, next वाले पे हम दो double crochet बनाएंगे, फिर एक chain लेंगे, एक बल लेंगे, और फिर इसी जगह पे दो और double crochet फिर एक chain लेंगे, एक बल लेंगे, एक chain को हमें skip करना है, next वाले में ऐसे देखिए, बीच से हम ऐसे hook डालेंगे, धागे को खीच लेंगे, अब देखिए, तीन हमारे पास तीन फंदे हो गया है, तो इसे हम जैसे double crochet बनाते हैं, वैसे ही दो बार में इसे close करेंगे, फिर एक बल लेंगे, एक chain छोड़ेंगे, अगले chain में दो double crochet, फिर एक बल लेंगे, एक chain को हम छोड़ देंगे, और अगले वाले ये हमने जो double crochet बनाया है, इसमें हम ऐसे उपर से slide डालेंगे, और दूसरी तरफ निकार लेंगे, और हम यहाँ पे front crochet करेंगे, इसे हम front crochet कहत हैं, पर लिया, देखिए, यहाँ पे जो हमने ये double crochet बनाया है, उसमें, देखिए, जो जगह है, इसमें हम ऐसे hook डालेंगे, और ध्रड़ को खिच लेंगे, अब हम एक बार में दो खतम करेंगे, दूसरे बार में दो, जैसे हम double crochet करते हैं, वैसे ही हम करेंगे, फिर देखिए, एक chain को छेड़ के, अगले chain में, दो double crochet, फिर एक chain मनाएंगे, फिर इसी जगह, दो double crochet, तो देखिए friends, इसी line को दूराते हुए, हम पूरा circle complete कर लेंगे, तो circle complete करके, मैं आपको दिखाते हूं, देखिए friends, हमने ये four double crochet बनाया, अब हमें front crochet बनायाना है, एक chain छोड़ के, अगले वाले chain में front crochet बनाना है, लेकिन, यहाँ पे देखिए, यह हमने चार chain बनाया था, ये एक double crochet count होगा, तो दो double crochet हमारा, यहाँ पे front crochet और एक ये दो, हमारा एक पास आ जा रहा है, तो अब क् देखिए, यहाँ पे हम एक chain, इसकिप नहीं करेंगे, इसी में हम front crochet बना लेंगे, फिर एक chain लेंगे, और यहाँ पे चार double crochet, दो, फिर एक chain, फिर दो double crochet, तो हमारा design जो है, वो set हो जाएगा, फिर हम एक chain लेंगे, और इसके बाद तीसरे वाले में हम इसको single crochet से attach कर देखे, अब फिर हम तीन chain लेंगे, और एक और chain लेंगे, फिर एक बल लेंगे, और देखिए, यहाँ पे हमने चार double crochet बनाया था, तो यहाँ पे हमें चार double crochet बनाना है, यानि हम अपने घेरे का जो यह पहला round है, इसी ही हम repeat करेंगे, पे चार double crochet बनाया, एक chain लिया, फिर इसी में दो और double crochet, फिर एक chain लिया, एक बल लिया, और यहाँ पे हमने front crochet किया है, तो यहाँ पे हमें front crochet करना है, यानि front crochet के उपर front crochet और यह चार double crochet के उपर हमें, चार double crochet, इस shell के उपर shell बनाना है, और front crochet के उपर front crochet बनाना है, तो हम दूसरे round में अपने first round को ही दूरा रहा है, तो इसी तरह हमें first round को ही दूरा आते हुए, अपना घेरा पूरा करना है, तो shell के उपर shell और front crochet के उपर front crochet बनाते हुए, हम length पूरी करेंगे, तो length पूरी करके मैं आपको दिखाते हूँ, देखिए friends, इस समय इसका लंबाई लगबक 17 इंच है, और अगर line गिने तो, घेरे का line गिने तो है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा और तेरा, तेरा line complete हो, अब हम इसमें थोड़ा सा change करेंगे, तो slip stitch से जूड़ने के बाद, चार चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, एक बल लेंगे, अभी तक हम यहाँ पर देखिए, दू डबल कुरुशिया, फिर एक चेन, फिर दो डबल कुरुशिया बना रहा थे, लेकिन अब हम तीन डबल कुरुशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर एक चेन, फिर तीन डबल कुरुशिया, एक, दो, और तीन, फिर एक चेन बनाएंगे, बल लेंगे, और यहाँ पर हम फ्रन्ट कुरुशिया बनाएंगे, पर एक चेन लेंगे, पर यहाँ हम तीन डबल कुरुशिया बनाएंगे, पर एक चेन, फिर तीन डबल कुरुशिया, पर एक चेन फिर बल और यहाँ पर फ्रन्ट कुरुशिया बनाएंगे, तो इसी तरह करते हुए, चौदाहमा लाइन हम कम्प्लीट कर लेंगे, तो लाइन कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ, तो देखिए फ्रन्ट्स, चौदाहमा लाइन कम्प्लीट हो गया, अब इसको पीछे की तरफ से स्लाइड हूख डालेंगे, और इसे स्लिप स्टीज से जोटेंगे, अब तीन चेन लेंगे, और एक बल लेंगे, और फिर हम जैसे हमने चौदाहमा लाइन बना है, ऐसे ही तो लाइन और बना लेंगे, तो दो लाइन बना के आपको मैं दिखाती हूँ, देखिए फ्रन्स, मैंने लाइन कम्प्लीट कर लिया है, अब हम एक चेन बनाएंगे, और पीछे से ऐसे इसमें हुक डालेंगे, और और इसे हम क्लोज कर देंगे, दागे को काटेंगे और इसमें से हम इसे निकाल लेंगे, तो ये मैंने कम्प्लीट कर लिया, अब इसे हम पीछे की तरफ ऐसे कर देंगे, हमारा फ्राक लगबग त्यार हो गया है, अब हम इसकी लंबाई देखे तो ये सवा 12.5 इंच कम्प्लिट हुआ है अब हमें इसमें बटन पत्ती बनाना है तो ये जो एक्स्टरा चेन है इसे हम खोल देंगे और इसमें हम धागा जोल देंगे अब हम बटन पत्ती बनाने के लिए यहाँ पे सिंगल कुरूशिया करेंगे जितना आसानी से हो जाता है उतना हम सिंगल कुरूशिया कर लेंगे तो देखिए फ्रांस हमने सिंगल कुरूशिया कर लिया अब हम एक चेन बनाएंगे और यहें से ऐसे पलट जाएंगे और प्रतिक जितने हमें यह सिंगल कुरूशिया जहां हमने बनाया है वहाँ प्रतिक में देखिए इसके लिए तो हमने यहाँ एक चेन बना दिया अब next में हम single crochet करेंगे प्रतेक single crochet में हम single crochet करेंगे तो देखिए friends प्रतेक single crochet पर single crochet करते हुए हमेने line complete कर ली अब हम एक chain बनाएंगे और फिर यहीं से पलट जाएंगे और फिर देखिए पहले वाले का यह हो गया यानि अब हम next वाले से single crochet करते जाएंगे प्रतेक single crochet पर single crochet देखिए यह हमारी बटन पटी त्यार हो गए लास्ट वाले पर भी हम एक single crochet करेंगे और इस लूप में से इस दागे को निकाल लेगे और दागे को हम काटेंगे अब हमें यहां पे थोड़ी सी सिलाई करने हैं दागे को सुई में डालेंगे और इसको ऐसे उपर की तरफ से ऐसे लाएंगे और हम ऐसे अटाश करेंगे यहां पे हम इसको अच्छी तरह सिल लेंगे अब यहां पे हम दो तीज बटन लगा देंगे तो अब यहां पे हम दो तीज बटन लगा देंगे हमारा फ्राग बनके त्यार है अगर हम चाहे तो वैसे तो हमारा फ्राग बनके त्यार है लेकिन हम चाहे तो इसमें थोड़ा सा डेकोरेशन कर सकते हैं इसे डेकोरेट करने के लिए हम कोई भी डार्क कलर का उननेंगे और इस जितने हमारे चेन है जितने भी चेन है चारो तरफ हम slip stitch से चारो तरफ हम slip stitch कर लेंगे इसको इधर की तरफ गुमा देंगे और जितने भी चेन है सब पे हमें slip stitch करना है जितने भी चेन है सब पर हमें slip stitch करना है तो करके मैं दिखाते हूं तो देखिए फ्रैंस मैंने ब्लैक कलर के उन से चारो तरफ पॉंजी बना दिखिए पीछे की तरफ से भी देखिए अब हम इसमें एक फूल बना देंगे तो इसकी खुबसूरती और बढ़ जाएगे तो फ्रैंस फूल हम नेक्स पार्ट में बनाएगे तो फ्रॉक आपको कैसा लगा बताएगा थैंक्स फर वाचिंग